नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं DD FREE DISH के MPEG-2 set top box में आने वाली एक प्रॉब्लम के बारे में। दोस्तों ये प्रॉब्लम जब आती है तब आप अपने सेट टॉप बॉक्स में कोई चैनल ऐड करना चाहते हैं और उसके बाद में दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम आ जाती है। कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आती है स्पेस is full की। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम क्यों आती है और कैसे आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसकी कंप्लीट जानकारी पाने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा, तभी पूरी जानकारी मिल पाएगी आपको। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों स्पेस is full की प्रॉब्लम आपको MPEG-2 set top box में देखने को मिलती है। दोस्तों ऐसा तब होता है जब आपके MPEG-2 set top box की स्टोरेज है वो फुल हो जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा किस तरह से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पर वीडियो पूरा देखना होगा। दोस्तों ये प्रॉब्लम आने के बाद में आपके सेट टॉप बॉक्स में कोई भी चैनल सर्च नहीं होता, चाहे आप ऑटो स्कैन कीजिए या ऐड न्यू प्रोग्राम में जाके ऐड कीजिए, आपको दोस्तों स्पेस is full की प्रॉब्लम दिखाई देती है। तो इसे कैसे सॉल्व करना है दोस्तों, आपको रिमोट से मेन्यू का बटन दबाना है, कुछ इस तरीके से मेन्यू ओपन होगा। उसके बाद में आपको सिस्टम सेटअप में जाना है। सिस्टम सेटअप में जाके दोस्तों आपको तीसरे ऑप्शन पर क्लिक करना है, डिफ़ॉल्ट वैल्यू पे। तो इससे दोस्तों आपका जो सेट टॉप बॉक्स है वो रीसेट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट वैल्यू पर क्लिक करना है और उसके बाद में आपको ओके कर देना है। जैसे आप ओके करेंगे आपका सेट टॉप बॉक्स रीसेट हो जाएगा। आपके सेट टॉप बॉक्स में जो भी चैनल थे वो सब डिलीट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद में आपका जो सेट टॉप बॉक्स है वो रीसेट हो जाएगा और उसमें दोस्तों वो चैनल आ जाएंगे जो चैनल आपका सेट टॉप बॉक्स बनने के टाइम पे सेव थे। तो ये देखिए वो चैनल आ चुके हैं। अब आपको मेन्यू में जाना है और एडिट प्रोग्राम में जाके डिलीट ऑल प्रोग्राम कर देना है। तो यहाँ पर देखिए मैं डिलीट ऑल प्रोग्राम कर देता हूँ। इसी तरीके से दोस्तों आपको रेडियो चैनल लिस्ट में जाना है और इनको भी दोस्तों आपको एडिट प्रोग्राम में जाके डिलीट ऑल प्रोग्राम करना है। इससे दोस्तों आपके सभी चैनल डिलीट हो जाएंगे टीवी और रेडियो के। इसके बाद में आपको मेन्यू में जाके टीवी चैनल लिस्ट में जाना है और फिर से मेन्यू का बटन दबा के आपको प्रोग्राम सेटअप में जाना है और ऐड न्यू प्रोग्राम में जाना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको DD FREE DISH की फ्रिक्वेंसी डालकर चेक करनी है कि आपका जो सेट टॉप बॉक्स है उसमें सिग्नल सही ढंग से आ रहे हैं या नहीं आ रहे, आपकी डिश सही ढंग से सेट है या नहीं है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर फ्रिक्वेंसी डालनी है DD FREE DISH की। एल एन फ्रिक्वेंसी रहेगी जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास, ट्रांस फ्रिक्वेंसी रहेगी ग्यारह पाँच पचास, सिंबल रेट आपको उनतीस पाँच सौ रखनी है, पोलरिटी वर्टिकल रहेगी और बाईस के टोन ऑफ रहेगा। तो इस फ्रीक्वेंसी पे दोस्तों आपके सिग्नल आना चाहिए। अगर दोस्तों आपके इस फ्रीक्वेंसी पे सिग्नल नहीं आ रहा तो आपको अपने डिश को सेट करना होगा और सिग्नल आना होगा। दोस्तों डिश सेटिंग की वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दी है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर जाकर दोस्तों आप वो वीडियो देख सकते हैं और अपनी डिश को सेट कर सकते हैं। दोस्तों मैंने देखा है कि बहुत से लोगों के डिश सही ढंग से सेट नहीं है और इसी कारण से उनको स्कैन करने पर पूरे चैनल नहीं मिल पाते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बोलना चाहता हूँ कि आपको सबसे पहले अपने डिश को सही ढंग से सेट करना है और उसी के बाद में दोस्तों जब आपकी डिश सही ढंग से सेट होगी तभी आपको पूरे चैनल मिल पाएंगे। तो दोस्तों जैसे ही आपके इस फ्रीक्वेंसी पे सिग्नल आते हैं आपको दोस्तों बैक करना है। बैक के लिए आपको मेन्यू का बटन दबाना है और उसके बाद में आपको दोस्तों यहाँ पर ऑटो स्कैन में जाना है। ऑटो स्कैन में जाने के बाद में दोस्तों आपको एल एन फ्रीक्वेंसी चेंज करनी है। तो एल एन फ्रीक्वेंसी आपको रखनी है जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास।
स्कैन मोड आपको फ्री रखना है, बाइस्केट ऑन ऑफ रखना है और डिस्क्यूसी आपको ऑफ रखना है। इसके बाद में दोस्तों आपको रिमोट से ओके प्रेस कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप रिमोट से ओके प्रेस करेंगे आपका जो सेट टॉप बॉक्स है वो स्कैन होना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो सेट टॉप बॉक्स है वो स्कैन हो रहा है और इसमें चैनल आने भी लगे हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पर वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो इसमें देखते हैं दोस्तों DD FREE DISH के जो चैनल हैं वो भी आने लगे हैं। तो यहाँ पर देखिए अभी मैं आपको बता देता हूँ कि कुल कितने चैनल मिले हैं। तो 148 टीवी के और 44 रेडियो के चैनल मिले हैं, जो कि मैं आपको यहाँ पर चला के बता देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको टीवी चैनल लिस्ट दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने वीडियो का कुछ पार्ट ब्लर किया ताकि कॉपीराइट इशू ना हो। बाकी आप देखते हैं बैकग्राउंड में चैनल चल रहे हैं और साथ में दोस्तों इन चैनलों की आपको फ्रिक्वेंसी भी दिखाई दे रही है। तो ये आप देखते हैं साइड में आपको टीवी चैनल लिस्ट दिखाई दे रही है और साथ में इनकी फ्रिक्वेंसी भी दिखाई दे रही है। और यहाँ पर सत्ताईसवें नंबर से दोस्तों DD FREE DISH के चैनल चालू हो चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर DD FREE DISH की करंटली जो चैनल लिस्ट है, जो कि दोस्तों चैनल DD FREE DISH में अभी अवेलेबल हैं, वो चैनल लिस्ट आपको मैं बता रहा हूँ यहाँ पर। तो ये देखते हैं, साथ में आपको फ्रिक्वेंसी भी दिखाई दे रही है सभी चैनलों की। दोस्तों ये सारे के सारे चैनल आपको बिल्कुल फ्री टू एयर मिलते हैं DD FREE DISH पे, कोई चार्ज आपको देना नहीं पड़ता है। और इसमें दोस्तों आपको कुछ नए चैनल भी देखने को मिल जाएंगे। सिमारो टीवी दोस्तों एक मई से ऐड हुआ है, तो ये भी आप यहाँ पर देखते हैं। और देखते हैं सारे के सारे चैनल आपको मैं चला के बता रहा हूँ यहाँ पर। DD FREE DISH में दोस्तों आपको हिंदी सीरियल के, हिंदी मूवीज़ के, हिंदी न्यूज़ के, हिंदी म्यूजिक के और कुछ अलग अलग भाषाओं के चैनल भी मिलते हैं और भक्ति के चैनल भी आपको मिल जाते हैं। M P G four set top box में दोस्तों आपको ज़्यादा चैनल मिलते हैं। तो ये देखते हैं ये सारे के सारे चैनल आपको बिल्कुल फ्री टू एयर मिलते हैं। M P G two set top box की आपको चैनल लिस्ट बता रहा हूँ, जो करंटली दोस्तों DD FREE DISH पे चैनल अवेलेबल हैं वही चैनल आपको मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पर। तो ये देखते हैं सारे के सारे चैनल चल रहे हैं और साथ में आपको इनकी फ्रिक्वेंसी भी दिखाई दे रही है। दोस्तों अगर आपके सेट टॉप बॉक्स में ये सारे के सारे चैनल नहीं आ पाते तो आपको अपनी डिश को सही ढंग से सेट करना होगा। आपकी डिश सही ढंग से सेट होगी तभी दोस्तों आपको पूरे के पूरे चैनल मिल पाएंगे। अगर डिश ही सही ढंग से सेट नहीं होगी तो दोस्तों आपको चैनल नहीं मिलेंगे पूरे। तो ये देखते हैं ये सारे के सारे चैनल दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ एजुकेशनल चैनल भी मिलते हैं DD FREE DISH पे, जो कि आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो अभी दोस्तों करंटली यहाँ पर M P G two set top box में आपको 148 टीवी के चैनल मिलते हैं और 44 रेडियो के चैनल मिलते हैं। और एक बार फिर से आप दोस्तों यहाँ पर टीवी लिस्ट देखते हैं चैनलों की, तो ये देखते हैं मैं आपको दिखा रहा हूँ। और अब आपको सिग्नल बता देता हूँ। तो सिमारो टीवी के आपको मैं सिग्नल बता देता हूँ यहाँ पर। तो ये देखिए, ये देखिए दोस्तों सिग्नल बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है, क्योंकि जो मेरी डिश है वो सही ढंग से सेट है। तो इसके बाद में आपको एक और चैनल के सिग्नल बता देता हूँ, बी फोर यू कड़क के। तो यहाँ पर देखिए बी फोर यू कड़क में लगा देता हूँ और उसके बाद में आपको उसके सिग्नल भी बता देता हूँ। दोस्तों जब आपकी डिश सही ढंग से सेट होगी तभी आपको पूरे सिग्नल मिल पाएंगे और पूरे चैनल मिल पाएंगे। अगर आपकी डिश ही सही ढंग से सेट नहीं है तो आप अपनी डिश को सेट कीजिए और उसके बाद में आप पूरे चैनल देख पाएंगे। तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है कि किस तरह से आप स्पेस फुल की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और अपने सेट टॉप बॉक्स में पूरे के पूरे चैनल वापस से ला सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी संतुष्ट है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आएँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर दिए ताकि आप हमारी आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर देख पाएँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।